जय हिंद दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे अपने यूट्यूब चैनल में। और आज हम बात करने वाले हैं टॉपिक नंबर ट्वेल्व की। इससे पहले मैंने आपको इलेवन टॉपिक करवा दिए हैं, वो अगर आपने नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, जिससे हमारा जो भी न्यू वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। और इससे पहले डी एफ टी के भी वीडियो करवाएँ, SRT भी करवाएँ, वो नहीं देखे तो वो भी देख लीजिए, self introduction वाला भी देख लेना। तो स्टार्ट करते हैं हम आज का हमारा टॉपिक। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है eve teasing. ये टॉपिक का नाम है ईव और ये टीजिंग। अगर इसको आपने पहले इसके बारे में नहीं सुना है तो मैं आपको पूरा का पूरा क्लियर इसका बता दूंगा, इंट्रोडक्शन और पूरा इसका हम करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक जो कि है eve teasing. Eve teasing means होता है छेड़खानी। तो eve teasing का जो मीनिंग है वो मैं बताने वाला हूँ, इसको डिफाइन करने वाले हैं। मैंने आपको बताया था कि अगर आप किसी भी टॉपिक को डिफाइन कर सको तो आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। तो eve teasing consist two words. आपको पता है eve teasing दो शब्दों से मिलकर बना है, पहला eve and second teasing. Where eve represent, जहाँ पर ईव का मीनिंग है गर्ल और वुमन, एंड टीजिंग का मीन्स है डिस्टर्बेंस। ठीक है, टीजिंग मीन्स हो गया डिस्टर्बेंस। ईव मीन्स गर्ल और वुमन और teasing means disturbance. So eve teasing means to disturb the girls और वुमन, गर्ल को परेशान करना, गर्ल या महिलाओं को परेशान करना, ये हो गया eve teasing का मीनिंग। और eve teasing आपको पता है छेड़खानी होता है, तो हम बोल सकते हैं कि छेड़खानी का मतलब है लड़कियों या महिलाओं को परेशान करना। नेक्स्ट है eve teasing is a social crime. Eve teasing क्या है? एक सोशल क्राइम है। It is the sexual harassment of woman by man. यह सेक्सुअल हैरेसमेंट है किसका? वुमन का। किसके द्वारा? मैन के द्वारा। It happen not only in rural area but also urban area. यह केवल ग्रामीण क्षेत्रों में ही नहीं बल्कि अर्बन एरिया मतलब जो शहरी इलाका है उनमें भी होता है। In our India specially in the cities eve teasing has more incidents. तो ये कहना चाह रहा है कि जो सिटीज़ है हमारे देश में, जो शहर हैं उनमें eve teasing की घटना बढ़ती जा रही है। नेक्स्ट है eve teasing की घटना बढ़ती जा रही है। In our country we see that in mall, theatres, bus stand, railway station, schools, colleges and other public places is eve teasing keeps happening. ये जो जगह दी हुई है इनमें क्या हो रहा है? eve teasing की घटनाएं घटित हो रही हैं। The woman avoid walking in dark lanes. महिलाएं अवॉइड करती हैं कहाँ जाने से, मतलब घूमने से, कहाँ घूमने से? डार्क लेन जो अंधेरी गलियां हैं उनमें जाने से को अवॉइड करती है। And avoid places that are deserted, और जो सुनसान जगहें होती हैं वहाँ पे जाने से वो अवॉइड करती हैं। When they see man in a group, जब वो देखती हैं किसको? पुरुषों को, इन ए ग्रुप में, एक ग्रुप में, they try to avoid those place, वो अवॉइड करती है उस स्थान को, मतलब वहाँ जाने से हिचकिचाती हैं, डरती हैं। नेक्स्ट है some conservative people are think that the short dresses of woman and their body language.
And their body language attract boys to them. Some जो कंजर्वेटिव पीपल है, कंजर्वेटिव मतलब होता है रूढ़िवादी, people are think that the short dresses of woman, कि जो महिलाओं की जो शॉर्ट ड्रेसेस हैं एंड their body language, और उनकी जो बॉडी लैंग्वेज है वो अट्रैक्ट करती है किसको, लड़कों को, उनकी तरफ, किसकी तरफ, महिलाओं की तरफ। But Muslim woman who wear a burqa, अब आपको पता है जो मुस्लिम वुमन होती है वो क्या पहनती है, बुर्का पहनती है, ओवर their clothes, अपने कपड़ों के ऊपर, leaving only the eyes and foots, जिनमें उनकी केवल आंखें और फुट्स जो होते हैं वही दिखाई देते हैं, फिर भी उनका क्या होता है, हैरेसमेंट होता है। Are also harassed, मतलब उसके बावजूद भी वो हैरेस्ड की जाती है। तो हम यहाँ पे कहना चाह रहे हैं कि कपड़े का इसमें कोई रोल नहीं है, जबकि कुछ रूढ़िवादी जो लोग हैं वो मानते हैं कि कपड़े का eve teasing में रोल है, जबकि eve teasing में कपड़े का कोई रोल नहीं है। नेक्स्ट जो है वो है in the wake of Chennai incident, Chennai में जो घटना हुई थी, where a girl killed herself, एक लड़की ने खुद को ही मार लिया था, किसके कारण, due to eve teasing, eve teasing के कारण। और एक ये आज वाली थोड़ी सी PDF थोड़ी ढंग से नहीं बनी है, नेक्स्ट जो भी वीडियो आएगा उसमें एकदम क्लियर दिखेगा आपको। आज ये थोड़े से कुछ जो वर्ड हैं वो एक साथ हो रहे हैं, चिपक रहे हैं, कुछ इनमें गैप भी थोड़ा कम है, तो आज आज थोड़ा सा देख लेना। नेक्स्ट जो भी PDF वगैरह आएगी सारी एकदम सही आएगी जो पहले की वीडियोज़ में आती थी। नेक्स्ट है the people of our society to avoid dishonesty suppress this incident. जो हमारी सोसाइटी के जो लोग थे उन्होंने इस घटना को दबा दिया, किसके कारण, डिसऑनेस्टी के कारण, बेईमानी के कारण इस घटना को दबा दिया। This phenomena is increasing day by day, यह घटना बढ़ रही है दिन ब दिन, as acid attack, rape, gang rape, इनके रूपों में ये घटना बढ़ रही है। Are many phenomena in our country which is prevailing in India, Pakistan and Bangladesh. There are so many reasons for this incident of eve teasing. ये ये देश दिए हुए हैं, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इनमें eve teasing की घटनाएं ज़्यादा होती है और ये देश रोकने के लिए भी कुछ कदम उठा रहे हैं। फिर भी many reasons for this incident of eve teasing, फिर भी बहुत सारे रीजंस हैं जिनके कारण ये eve teasing की घटना हो रही है। In our country the police reaches to the site of the crime when the crime has happen. हमारे देश में पुलिस तो पहुंचती है, चाहे कोई भी क्राइम वगैरह हो, पुलिस जरूर पहुंचती है, लेकिन पहुंचती कब है, जब वो क्राइम हो चुका होता है। तो वही हाल eve teasing का है, पुलिस पहुंचती है लेकिन पुलिस के पहुंचने से पहले ही क्राइम हो चुका होता है। नेक्स्ट है another reason is that the women are not aware of their rights. ये जो है ये इफेक्ट मतलब कारण है कि किसके कारण हो रही है eve teasing की घटना। ऊपर था थोड़ा सा वो तो इंट्रोडक्शन था, उसके बाद ये पूरे के पूरे कारण दिए हुए हैं, हेडिंग लगानी थोड़ी सी भूल गया, या आप देख लेना कि cause of eve teasing, eve teasing के ये कारण है, किस कारण से eve teasing बढ़ रहा है। Another reason is that the women are not aware of their rights. जो दूसरा रीजन है अलग कारण है वो is that the women are not aware of their rights. जो महिलाएं हैं वो अवेयर नहीं है अपने अधिकारों को लेकर, वो अवेयर नहीं है। Most of them are avoid to such cases report to the police. Mostly महिलाएं क्या करती हैं, अवॉइड करती है रिपोर्ट करवाने में, पुलिस स्टेशन में वो रिपोर्ट ही नहीं दर्ज करवाती, वो छेड़खानी को सहन करती रहती है, लेकिन उसके जो बॉयज़ जो हैं उनके खिलाफ उसमें केस वगैरह दर्ज नहीं करवाती। तो वो भी इनडायरेक्टली क्या करता है, उनको मोटिवेट करता है। तो this incidents are increasing in our country, so very less cases are reported. This incident are increasing, हमारे देश में बढ़ रहा है। क्या बढ़ रहा है? इंसिडेंट्स यहाँ पे मीनिंग है eve teasing का। eve teasing बढ़ रहा है हमारी कंट्री में, in our country, so very less cases are reported. क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि बहुत कम केसेस रिपोर्ट होते हैं। I don't think that either I don't think that either the boys और the girls are responsible for it. यह कहना गलत नहीं होगा कि इस घटना के लिए दोनों बॉयज़ और गर्ल्स क्या है, दोनों के दोनों ही क्या है, रिस्पॉन्सिबल है। I think that they don't report such cases which motivated to the boys to such activities. जो महिलाएं हैं वो क्या करती हैं, केस रिपोर्ट नहीं करवाती हैं, तो उसके कारण क्या होता है, जो बॉयज़ हैं वो इनडायरेक्टली मोटिवेटेड हो जाते हैं, क्योंकि जब आपको कोई परेशान करेगा, आप उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं ले रहे हो, तो फिर इनडायरेक्टली वो मोटिवेटेड हो जाएगा और आगे और ज़्यादा आपको परेशान करना शुरू कर देगा। So it become our moral duty aware the women. तो यह हमारा अधिकार बनता है कि महिलाओं को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक किया जाए about their rights. We have motivated them, हमें उन्हें मोटिवेट करना चाहिए। They should such cases report to the police, उन्हें चाहिए कि वो रिपोर्ट करवाए पुलिस स्टेशन में। So this incident can be controlled, so this cases, so this incident can be controlled if our parents are responsible for it. यह जो इंसिडेंट है, जो eve teasing की घटना है, वो भी कंट्रोल की जा सकती है अगर हमारे पेरेंट रिस्पॉन्सिबल हो, अगर इस चीज़ के लिए हमारे पेरेंट्स जो हैं वो रिस्पॉन्सिबल हो तो। अब आप बोलोगे कि इसमें पेरेंट्स का कहाँ से बीच में आ गया, तो समझा रहा हूँ मैं पूरा आपको। Because I think that in my opinion, थोड़ा सा ये इस पर ये लाइनें वगैरह खींची नहीं जाएगी क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा इनमें गैप नहीं रहा है, तो थोड़ा सा मैनेज कर लेना आप। तो मैं यहाँ से पढ़ रहा हूँ because से। Because I think that in my opinion our parents to have failed, हमारे जो पेरेंट हैं वो फेल हो गए हैं किस चीज़ में, टू टीच द चिल्ड्रन, अपने बच्चों को सिखाने में, क्या सिखाने में, that how to talk with woman, कि महिलाओं के साथ कैसे तो बात करनी है, and how to behave with woman, और महिलाओं के साथ कैसा व्यवहार करना है, ये चीज़ें सिखाने में हमारे पेरेंट्स असमर्थ रहे हैं। अगर इस चीज़ के लिए वो जिम्मेदार होंगे तो ये घटनाएं अपने आप ही कम हो जाएगी। ये जो टॉपिक है वो जो सेक्सुअल हैरेसमेंट वाला मैंने टॉपिक करवाया था उससे काफ़ी मिलता जुलता है। अगर वो टॉपिक आपका किया हुआ है तो इसमें बहुत कम आपको दिक्कत होगी, आप इजीली समझ जाओगे। अगर वो टॉपिक किया हुआ है तो भी इस पर आप आराम से बोल दोगे। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो देख लेना।
नेक्स्ट है I think that it depend only our mind that we how to present in front of the woman. ये केवल और केवल हमारे माइंड पर डिपेंड करता है कि हम कैसे उनके सामने, जो महिलाएं हैं उनके सामने अपने प्रेजेंट होते हैं। अगर हम हमारी जो नीयत है वही साफ़ नहीं है तो फिर eve teasing जैसी घटनाएं अपने आप ही बढ़ने लगेगी। तो अब सबसे पहले हमें हमारे माइंड को ही साफ़ रखना होगा, हमारा जो माइंड सेट है उसको सही करना होगा, उसके बाद ये घटनाएं अपने आप रुक जाएंगी। नेक्स्ट है बिसाइड्स, इसके अलावा thirteen June has been designated eve teasing protection day by the ministry of education in Bangladesh. Bangladesh में जो तेरह जून है उसको किसके रूप में मनाया जाता है? Eve teasing प्रोटेक्शन डे के रूप में मनाया जाता है। However we all should come forward to stop eve teasing for building up a nice society. इसके अलावा हमें चाहिए कि हमें स्टॉप करना चाहिए किसको? eve teasing को, for building up a new society, एक न्यू सोसाइटी के निर्माण के लिए। तो ये था आज का हमारा टॉपिक। नॉर्मल सा टॉपिक है, छोटा सा टॉपिक है। अगर आपने इससे पहले जो वुमेन सेक्सुअल हैरेसमेंट वाला टॉपिक है वो अगर किया हुआ है तो इसमें बिल्कुल भी आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। और इसकी PDF जो है वो हमारे आपको Telegram Channel में मिल जाएगी। और इसका जो पासवर्ड है वो मैं बता रहा हूँ, पासवर्ड अगर आपने नहीं देखे है तो देख लेना। इसके पासवर्ड क्या रखें, पासवर्ड ये रख लेते हैं, चलो डिस्टर्ब, ठीक है, डी आई, आज का जो हमारा पासवर्ड है वो हो जाएगा D I S T U R B, disturb, ठीक है, D I S T U R B. ये आप जैसे ही डालोगे आपको PDF ओपन हो जाएगी और Telegram Channel में आपको PDF मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक Telegram Channel join नहीं किया तो कर लेना, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना। Thank you for watching this video.